दोस्तों, अगर आप एक एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन यूज़र हैं या फिर अगर आप Airtel payment bank का जो मित्रा एप्लीकेशन होता है उसे अगर आप यूज करते हैं और अच्छा खासा इनकम कर रहे हैं, तो आज के इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि किस प्रकार से अपने Airtel payment bank यानी कि मित्रा एप्लीकेशन का mpin change करेंगे या फिर फॉरगेट करेंगे। अगर मान लीजिए आप अपना mpin भूल चुके हैं तो किस प्रकार से उसे फॉरगेट करना है, और साथ ही अगर मान लीजिए आपको mpin change करनी है तो किस प्रकार से ये सब चीज़ें कर पाएंगे, तो आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरी लास्ट तक जरूर देखिए ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल समझ में आ जाए कि किस प्रकार से हमें mpin change या फिर फॉरगेट करनी है। तो चलिए बिना समय गंवाए डायरेक्ट टॉपिक पे चलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन, इसे आपको ओपन कर लेना है। अगर मान लीजिए आपके मोबाइल फ़ोन में अगर ये इंस्टॉल नहीं है तो नॉर्मली आप प्ले स्टोर ओपन करेंगे और यहाँ पे सर्च बार में आपको टाइप कर देना है मित्रा, इस प्रकार से टाइप करेंगे और सर्च कर देंगे। इसके बाद दोस्तों सबसे ऊपर में आप देख पा रहे हैं मित्रा का आपको एप्लीकेशन शो कर रहा है। नॉर्मली यहाँ पे आपको इंस्टॉल करने का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आप नॉर्मली इसे इंस्टॉल कर पाएंगे। तो कुछ इस प्रकार से आप मित्रा एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें। इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको मित्रा एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ से थोड़ा इंतजार करना है। इसके बाद दोस्तों इसे आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं Airtel payment bank का ऑप्शन आपके सामने खुल के आ चुका है, यानी कि Airtel payment bank के डैशबोर्ड पे हम आ चुके हैं। अब यहाँ से बोला जा रहा है Airtel payment bank को लॉगिन करने के लिए, जो कि यहाँ पे लॉगिन का बटन दिया गया है। तो चलिए हम लॉगिन पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको आपका लापू नंबर पूछा जा रहा है, तो आप अपना लापू नंबर यहाँ पे डाल लें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड पूछा जा रहा है, तो आपको पासवर्ड भी डाल लेना है एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन का। तो चलिए हम ये दोनों डाल लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ से लॉगिन वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों थोड़ा आप इंतजार करेंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमारा Airtel payment bank लॉगिन हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको mpin change करने के लिए या फिर फॉरगेट करने के लिए इसे आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है और चलना है आपको यहाँ पे my profile वाले सेक्शन में। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं my profile का एक ऑप्शन आपको दिख रहा है, नॉर्मली आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आपका जो भी डाटा है वो डाटा आपका यहाँ पे शो करेगा पर्सनल डाटा वाला सेक्शन में। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप नीचे में देख पा रहे हैं चेंज mpin का एक ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है और साथ ही फॉरगेट mpin का आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा है। तो अब दोस्तों जैसे मान लीजिए अगर आपका पासवर्ड आपको याद नहीं है, यानी कि आपका mpin आपको याद नहीं है, तो आप अपने mpin को फॉरगेट किस प्रकार से करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं फॉरगेट mpin वाला जो आपको बटन दिख रहा है, इस बटन पे आपको नॉर्मली क्लिक कर देना है। तो चलिए हम फॉरगेट mpin पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं MPIN reset successfully, new MPIN will be send to register mobile number by SMS, do you want to change this MPIN। तो दोस्तों यहाँ पे आपके Airtel payment bank से रजिस्टर जो भी मोबाइल नंबर है उस पर आपको mpin भेज दिया गया है। अगर मान लीजिए आप यहाँ पे बोला जा रहा है do you want to change this MPIN, इसका मतलब ये है कि जो भी mpin आपके मोबाइल पे भेजा गया है अगर वो mpin आप यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग रखना चाहते हैं, तो नॉर्मली आपको यहाँ पे एक चेंज वाला बटन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अन्यथा जो भी mpin भेजा गया है अगर आप वही mpin रखना चाहते हैं तो नॉर्मली आपको यहाँ से कैंसिल कर देना है। अब दोस्तों हमारे मोबाइल पे mpin भेज दिया गया है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं चेंज mpin का एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा नीचे की तरफ, इस पे आपको नॉर्मली क्लिक कर देना है, जिससे आप अपना mpin change कर पाएंगे। तो चलिए हम चेंज mpin पे क्लिक करते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बोला जा रहा है न्यू mpin सेट करें, यानी कि दोस्तों अब आपको जो भी mpin यहाँ पे सेट करना है वो mpin आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे आप जो अपना mpin सेट करेंगे वो आपका नंबर में ही होना चाहिए। जैसे एक दो तीन चार होता है, ठीक इसी प्रकार से आपको नंबरिंग में यहाँ पे कोई भी चार नंबर यहाँ पे आपको टाइप कर देना है, जो भी आप mpin रखना चाहते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे अपना नया mpin डाल लेते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सबमिट का एक ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम सबमिट पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बोला जा रहा है mpin चेंज्ड सक्सेसफुली, यानी कि दोस्तों आपका mpin भी यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम अपना mpin चेंज करेंगे या फिर फॉरगेट करेंगे अपने एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन का। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।